और भाई लोग क्या ले, बॉड़ी बिल्डिंग सप्लिमेंट्स को लेके बहुत सारे कन्फ्यूजन है, इतने सारे सप्लिमेंट्स है मार्केट में कि हम समझ नहीं पादे कहाँ पैसा लगाएं, कोई कहता है गलूटामाइन ज़रूरी है, कोई कहता है बीसी डबले, कोई कहत है प्री वर्काउट, एल अरजनाइन और बहुत सारी चीज़े, मैं आज इस वीडियो में तुम्हारा कॉंसेट क्लियर कर दूँगा, बिल्कुल क्लियर कर दूँगा तो मैं बताऊंगा कि कौन से सप्लिमेंट सच में नेसेसरी है, और कौन कौन से सप्लिमेंट आप तब ले सकते हो, जब आपके पास अल्रेडी बैलेंस है, इन्वेस्ट करने के लिए, अगर नहीं है, जेव टाइट है, मेरी तरह है, तो क्यूंकि स्टार्टिंग के फेज में भाई मैं वेब प्रोटीन ही बहुत मुश्किल से खरीद पाता था, तुम्हें सच बता रहा हूँ, तो मैंने कौन-कौन से सप्लिमेंट यूज किया, जिससे मैंने ठिक-ठक मसल गेन किया, और उसके पीछे का साइन्टिफिक रीजन सब कुछ एक्स्प्लेइन करने वाला हूँ, सीधा कंटेंट बे आते हैं, देखो, वेब रोटीन, रॉवे, आईसोलेट, या कंसंट्रेट वो तो आपके गोल पर डिपेंड करता है, वो अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हो, कौन सा ब्रैंड अच्छा है, वो मैं इंस्टाग्राम पर रिव्यू करते रहता हूँ, वहां से अगर आप चाहो तो रेफरेंस ले सकते हो, अधर्वाइस आप अपने चोईस का रखते एक बर, क्योंकि यह जरूरी सप्लिमेंट में आता है, कई लोग बोलेंगे कि डाइट, अगर आप डाइट से प्रोटीन रिक्वार्मेंट पूरी कर सकते हो, तो यह तो भाई अच्छी बात है, बट चक्कर क्या है, अगर सच मान हो, तो कई लोग ऐसा बोलते हैं कि होममेड प्रोटीन, फिर उसमें क्या बताते हैं, 100 ग्राम बादाम एक बार में, फिर उसमें छुहारे, किश्मिश, आपको सच बता रहा हूँ, आप कॉस्ट कैलकुलेट करके देख ले ना, कि कौन सा आपको एक्स्पेंसिव पढ़ता है, फिर डिसीजन ले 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 ना, उ इसका मैं कंटेंट अगर देखूं, तो इसमें सेट्रॉलीन, बीटालनाइन, अर्जनाइन, सर्फिक्ट, कैफीन वगएरा सब कुछ है, एक्जाम्पल देता हूँ, मालो मेरा गोल है मसल गेन करना, मुझे यसा लगता है कि मुझे नीद प्रॉपर मिल रही है, मेरी अगर लूँगा, तो वो भी जाके नाइट्रिक ऑक्साइड बूश्टर का काम करेगा मेरी बॉडी में, मैं फिर से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं एक तरफ प्री वर्काउट रिव्यू भी करता हूँ, तो आप कंफ्यूज होगे कि लेना है नहीं लेना है, जिसके पास एलेमेंट लेने से पहले, आपको डॉक्टर से आपने मेडिकल कंडिशन को ध्यान में रखते हुए डिसीजन लेना है, तो एलर्जनाइन जब आप कंज्यूम करोगे, तो रेट वन फोर्थ पढ़ता है, एलर्जनाइन के साथ आप वे प्रोटीन कंज्यूम कर लो, और कैफीन तुम्हें चाहिए मान लो, रो कैफीन लेलो, रो कैफीन बहुत सस्ता है, रो कैफीन के साथ आप अलर्जनाइन को अगर कंबाइन करते हो, तो एक बहुत अच्छा कॉंबिनेशन होता है, एक अच्छी एनरजी और पंप दोनों आपको मिल जाएगा, आपको 700 रुपे में, काम कतम, वेब रोटीन की में बाद करूं, वेब रोटीन अपले सकते हो, अब अगर आपके डाइट में आप इन चीजों को रखते हो, जो एक अच्छा अमीनो एसिड प्रोफाइल क्रियेट करके देता है, आपको आपकी डाइट के हिसाब से, तो आपको में इनवेस्ट करते हैं, तो मैं सच बताओं, तो मल्टी वाइटमीन एक सस्ते में अच्छा ऑप्शन है, तो बी ओनेस्ट, बट अगर आपका बजट उसका भी नहीं है, तो उसका भी जुगाड है, गूगल बे जाओ, हर वाइटमीन एन रिच फ्रूट को सर्च करो, आप क्यों अलग से मल्टी वाइटमीन टाबलेट में इनवेस्ट करोगे, बहुत सारे ब्रैंड मेरे पीछे पढ़ेंगे कि भाई, तुम क्या कर रहे हो, दुकान बंद करवाओगे, बट देखो यार, सिम्पल सी बात है, ये सारे सेजेशन्स उनके लिए हैं, जिनका बज अची रखी, वे प्रोटीन चला लिया, और वर्काउट से पहले, जो मैंने सस्ता जो गाड़ बता है, ये चला लिया, साब कुछ यहां है, यहां, डेडिकेशन लेवल, जब तुम्हारा मीट करेगा ना, जो जो लेवल चाहिए, क्योंकि सब कुछ मैं सच बता रहा हूँ ह प्रोटीन बहुत है, इतना काफी है, ओवर्वल बजट देखोगे, तो बहुत कम में हो जाएगा तुम्हारा, अब जो चीजे ना, जैसे ग्लूटा माइन, बीसी डबले, ये सब एडवांस लेवल का एथिलीट के लिया, इतना काफी है, ओवर्वल बजट देखोगे, तो जाता है, एक बिगनर को इसमें इंवेस्ट करने की जरुवत नहीं है, जब तक तुम एडवांस लेवल पर पहुचोगे, आई होप तब तक तुम्हारी तरक्की हो जाए, तुम इतने पैसे कमाने लगों कि तुम उसमें इंवेस्ट कर सको, जब पैसे आ जाएंगे तो कर स्टार्डिंग फेज में जरुवत नहीं है, मेरे भाई, कन्फ्यूज मत हो कि इतने सारी चीजों में इंवेस्ट करना है, कैसे होगा, प्रोटीन लो, ये दो चीज़े जो बताया, लो, that's right, डाइट अच्छी रखो, स्लीप अच्छी रखोगे न, एक एक जामपल और देत है, बेसिक चीजों पर देहान दो मेरे भाई, स्टार्टिंग फेज में, बहुत लंबे जाओगे, सजबता रहो, बाद में एक टाइम आएगा, इन्वेस्ट करना, so guys, that will be all, कुछ साइन्स और कुछ मेरा एक्स्पीरियंस, इसको मिला कि ये कंटेंट बनाया था आपके लि चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, that will be all, thank you so much, keep supporting, bye